इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
SBL Terminalia Chebula Dilution एक अत्यधिक लाभकारी उपाय है, जिसका उपयोग हृदय विकारों, सीने में दर्द से संबंधित हृदय रोगों, उच्च रक्तचाप और उच्च कोलेस्ट्रॉल जैसी कई स्वास्थ्य जटिलताओं के इलाज के लिए किया जाता है। ये पेट की समस्याओं जैसे अनुचित पाचन, भूख न लगना, दस्त और कब्ज के इलाज के लिए एक प्रभावी उपाय है। होम्योपैथिक उपचार के आधार पर इसका उपयोग करना सुरक्षित है और इसका कोई दुष्प्रभाव नहीं है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, इसका उपयोग मुख्य रूप से हृदय विकारों और हृदय रोगों के इलाज के लिए किया जाता है। दो, उच्च रक्तचाप और कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रित और मॉनिटर करता है। तीन, इसका उपयोग यौन संचारित रोगों से जुड़े कुछ लक्षणों के इलाज के लिए भी किया जाता है। चार, लीवर में किसी भी असामान्यता को रोकने में उपयोगी है और खांसी, टॉन्सिल और गले में खराश जैसी श्वसन संबंधी बीमारियों को ठीक करता है। पाँच, आंखों में दर्द और पेचिश से राहत पाने के लिए यह एक प्रभावी उपाय है। छह, इसका उपयोग योनि संक्रमण के इलाज के लिए भी किया जा सकता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।